Hello everyone, इस वीडियो में हम A ratio B given है, B ratio C given है और C ratio D given है और हमें क्या find करना है A ratio, B ratio, C ratio and D तो सबसे पहले A ratio, B ratio, C ratio, D देखें, A ratio B क्या given है हमारे पास, 2 ratio, 3 B and C क्या given है, 5 ratio, 2 and C ratio D क्या given है हमारे पास, 1 ratio, 2 अब हमारे पास इधर C given नहीं है और क्या given नहीं है, D given नहीं है इधर मारे पास A and D given नहीं है और इधर मारे पास क्या given नहीं है, A और B given नहीं है तो 3 को हम इधर भी write करेंगे और इधर भी write करेंगे 3, 3, 5 को हम इधर write करेंगे और 2 को हम इधर write करेंगे इधर हम 1 write करेंगे और इधर भी हम क्या write करेंगे, 1 अब इन सब को हम multiply करेंगे, सबसे पहले 2 को multiply करेंगे 5 से, 2 5 जा 10, 10 को मन से 10 मिन्जा 10, 3 को 5 से 15, 15 मिन्जा 15, 3 इंटू 2, 6, 6 इंटू 1, 6, 3 इंटू 2, 6, 6 इंटू 2 is 12, तो हमारी A रेशो, B रेशो, C रेशो, D क्या आ गए, 10 रेशो, 15 रेशो, 6 रेशो इंटू 12, ऐसी और अच्छी वीडियो के लिए प्लीज डू लाइक और सब्सक्राइब टू आर चैनलू